कडाके की गर्मी से परिशान है, उत्तर प्रदेश में मौसम ने ली है एक नई करवट, चलिए, जानते हैं ताजा हालाथ पिछले 24 गंटों में उत्तर प्रदेश के कई जिलों में हलकी बारिश और बादलों की वजह से मौसम में ठंडक आई है लखनव समेथ आसपास के इलाकों में बुधवार रात हुई बारिश ने तापमान को काफी हद तक कम कर दिया है राज्यभर में अधिक्तम तापमान में दो डिग्री सेल्सियस की गिरावट दर्च की गई है नियूंतम तापमान में कोई खास बदलाव नहीं देखा गया लेकिन अब आप सांस ले सकते हैं क्योंकि गर्मी का कहर थोड़ी राहत देने लगा है और ये राहत अभी और बढ़ सकती है क्योंकि लखनव मौसम केंद्र ने गुरुवार को आंधी और हलकी बारिश की संभावना जताई है साथ ही 30 से 40 किलोमीटर प्रती घंटे की रफतार से हवाएं चलने का भी अनुमान है जो आपको भीशन गर्मी से थोड़ी और राहत दिलाएंगी अब बात करते हैं प्री मौनसून की प्री मौनसून बारिश 21 से 23 जून के बीच होने का पूर्वा नुमान है मौसम वैग्यानिक मुहमद दानिश के मुताबिक उत्तर प्रदेश में फिलहाल लोगों को भीशन गर्मी से थोड़ी राहत मिल गई है और ये स्थिती आने वाले दिनों में भी बनी रहेगी अधिक्तम तापमान में और गिरावट हो सकती है लेकिन नियूनतम तापमान अभी स्थिर रहेगा मौनसून की मौनिटरिंग लगातार की जा रही है ताकि सही समय पर सही जानकारी दी जा सके अब नजर डालते हैं उन जिलों पर जहां मौसम सुहावना बना रहेगा लखनव, बारबंकी, हरदोई, कानपुर, लखीमपुर खीरी, गोरखपुर, बलिया, बहराइच, फतेहपुर, बांदा, सुल्तानपुर, अयोध्या, मतुरा, चित्रकूट, फुरसत गंच, गाजीपुर, फतेहगड़ और बस्ती में आज से बादलों की आवाजा ही बनी लेकिन हर जगह राहत नहीं है, वारानसी, प्रयागराज, जहांसी, आग्रा और बुलंदशर में हीट वेव का अलर्ट जारी है, यहां का अधिक्तम तापमान 44-45 दिग्री से बीच रहेगा और नियूंतम तापमान 26-29 दिग्री से बीच, इन जिलों में गर्मी अभी भी इसलिए सतर्क रहें, उरई, हमीरपुर, बरेली, शहजहांपुर, नजीबाबाद, मुरादाबाद, मुजफरनगर, मेरट, अलिगड, इटावा, आजमगड, नोएडा, गाजियाबाद, हापुर, सहारनपुर, कन्नौज और हर्दोई में भी तापमान 49-42 दिग्री से बी पोट.